Hello everyone, welcome back to my channel, मैं हुरूपा और आज मैं आगे हूँ एक हिल्दी रेशिपी के साथ और वो है सोया पपाया करी ये बहुत ही लाइट ओटेक रेशिपी है और साथ ही साथ एक हिल्दी रेशिपी है घर में जरूर एगवा ट्राई करना खाने में एकदम मस्त बनते है तो चलिए द आट कर रही हूँ वान टेबल स्पून रिफाइन ओएल ओएल हमारी गरम हो गए है आट कर दूंगी वान टी स्पून जीरा ये बहुत ही लाइट एक रेशिपी है आट कर दूंगी दो रेड चिली आट कर दूंगी एक बेलिप्स थोड़ा सा फ्राइब कर लूंगी और पापाया को अभी मिला के थोड़ा सा फ्राइब कर लूंगी पापाया हमारी फ्राइब हो रहे है तो इसके मैट कर दूंगी वान टी स्पून सॉल्ट इससे पापाया बहुत ही जल्दी पक जाएगी वान टी स्पून हल्दी पावडर अभी सारे चीजों को बहुत अच्छ से ठ्राइ कर लूंगी देख लिजिए पापाया हमारी बहुत अच्छे से ठ्राइब हो गए है तो अभी एड़ कर दूंगी हाफ थीस्पून वीरा पाउडर यह तोटली ऑप्शनल है इसको भी स्कीप कर सकते हो लेकिन मैं दे रहे हूँ थोड़ा सा स्वाध बढ़ाने के ल अभी इस टैम मैं एड़ कर दूंगी ग्रीन चिली मिला दूंगी और बस एक मिनिट के लिए फ्राइ कर लूंगी पापाया हमारी पूरा के पूरा रेडी हो गए है तो इस टैम मैं एड़ कर दूंगी सोया चांस मिला के अच्छे से फ्राइ कर लूंगी ऐसे मिला दीजिए और फ्राई कर लीजिए देख लीजिए स्वयबिन हमारी बहुत अच्छे से क्राई होके इद्धम रेड़ी है तो अभी इसके अंदर आड़ करेंगे पानी स्वयबिन को मैंने जिस वाटर से भीगो के रखा था तो वही मैं अभी यूज़ कर रही हूँ कर दीजिए और मिला दीजिए सारे चीजों को मैंने मिक्स कर दिया है और इस टाइम में एक बार चेक कर लीजिए सॉल्ट सही है या नहीं मैं अभी याट कर दियू और वान टीस्पून सॉल्ट मिला दीजिए और अभी धक्कन लगा के बिस पाच मिनिट के लिए कुक कर लीजिए धक्कन हटाएंगे देख लीजिए हमारी सोया पपाया कारी अभी एकदम रेडी है ये थोड़ा सा लाइट रेसिपी है मैंने फस्ट में बता दिया लेकिन ये बहुत हिल दी है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है घर में जरूर एक बाट राइ करना और कैसा लगा मेरे रेसिपी अगर अच्छी लगी तो मेरी ये चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इतने अच्छे आच्छे रेसिपी के नोटिफिकिशन के लिए नीचे बेल बटन को भी दबा देना तो आज के लिए इतना ही, till then take care, bye bye.